दोस्तों, पित्रपक्ष में ओम नम्ह शिवाय का जब करने से हमारे पूर्वच प्रसन्न होते हैं। उनकी आत्मा को शांती मिलती है। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिखे ओम नम्ह शिवाय। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार, भादरपद मास की पूर्णिमा तिथि पर पित्रपक्ष आरंब होते हैं, जो आश्विन मास की अमावस्या, जिसे सर्व पित्रो अमावस्या भी कहा जाता है। और उस दिन समाप्त होते हैं। इस बार पित्रपक्ष 18 सितंबर से आरंब होकर 14 अक्टूबर को समाप्त होंगे। बच्चे बढ़े सभी को पित्रपक्ष में कुछ ऐसी सावधानिया हैं जो बरतनी चाहिए। दोस्तों, मान्यता है कि मृत्यु के देवता यम्राज श्राध्ध पक्ष में पित्रों को मुक्त कर देते हैं, ताकि वे स्वज आस्या की रात्री को पित्र लोक चले जाते हैं। इसलिए ये सोलह दिन पूर्ण रूप से पित्रों को समर्पित होते हैं। इन सोलह दिनों में पित्रों की आत्मा की शांती के लिए पिंडदान, श्राध्ध, तरपन करम किये जाते हैं। पित्रों के लिए श्रध्धा से और मांगलिक कार्य नहीं किये जाते हैं शास्त्रों में पित्रपक्ष के कई नियम बताए गए हैं अगर उन नियमों का पालन ना किया जाए तो इससे पित्रदोश लगता है पित्रदेव नाराज हो जाते हैं पित्रपक्ष के दौरान शुभ और मांगलिक कार्य करने के साथ कुछ ऐसी चीजें भी होती हैं, जिनका सेवन पित्रपक्ष के दौरान भूल कर भी नहीं करना चाहिए। पित्रों को या ब्राह्मनों को इन चीजों का भोग लगाना चाहिए। दोस्तों बढ़े बुजर्गों द्वारा ब्राह्मनों द्वारा आपने अधिकतर यही सुना होगा कि पित्रपक्ष के दौरान वही भोजन बनाए वही भोजन का पित्रों को या ब्राह्मनों को भोग लगाएं जो पित्रों को पसंद था। तभी ही पितरों की आत्मा को शांती मिलती है। लेकिन यहां पर हम कुछ ऐसी गलतियाओं कर देते हैं। अधिकतर घरों में अधिकतर लोगों के पूरवजों को लहसुन प्याज पसंद होता है। तो जब वे भोजन बनाते हैं, तो उसमें प्याज और लहसुन डालते हैं। और पूरवजों के पसंद के हिसाब से भोजन बनाकर ब्राहमनों को वो भोजन करा देते हैं। या फिर जिनके पितरों को नौन वेज पसंद होता है। तो वे नौन वेज लेकर किसी जरूरत मंद व्यक्ति को पित्रों के नाम से दान कर देते हैं, जिससे उन्हें पित्रों का आशीरवाद प्राप्थ हो। दोस्तों, अगर आप भी ऐसा करते हैं, तो भूल कर भी ऐसी गलती आगे से ना करें। शास्त्रों के अनुसार पित्र पक्ष के दौरान प्याज, लहसुन, मीट और अंडे का सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए और पित्रों के भोजन में भी इन चीजों का इस्तिमाल भूल कर भी नहीं करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार भगवान विष्णू और महालक्ष्मी जी को पित्र देव कहा गया है। पित्रों का भोजन श्राध तरपन पिंड़दान सबसे पहले भगवान विष्णू और महालक्ष्मी जी ही स्वीकार करती है। उसके पश्चात ये पित्रों को मिलता है और अगवान विश्णु और महालक्ष्मी जी उसे स्वीकार नहीं करेंगे। और जब वे पित्र देव स्वीकार नहीं करेंगे, तो हमारे पित्र भी उस भोजन को स्वीकार नहीं करेंगे। इसलिए इस बात का हमेशा ध्यान रखें। पित्र पक्ष के दौरान पित्रों को जो भोजन बनाए वो बिना प्याज और बिना लहसुन तथा मीट अंडे का होना चाहिए। ये सभी सामगरी शुद्ध भोजन में नहीं डालना चाहिए। घोर पाप लगता है। पित्र देव क्रोधित हो जाते हैं। ध्यान रखे पित बासी भोजन शैतान को प्राप्थ होता है। पित्र पक्ष के दौरान नहीं बासी भोजन करना चाहिए और नहीं किसी को कराना चाहिए। कोई जरूरत मंद व्यक्ति अगर आपके द्वार पर आए तो उसे भी आप बासी भोजन ना दे। शास्त्रों में बताया गया है कि पित्र पक्ष के दौरान पित्र किसी भी रूप में द्वार पर आ जाते हैं। और अगर ऐसे में आप पित्रों को बासी भोजन दे देंगे तो इस से आपको पित्र दोश लगेगा। इसी लिए इस बात का विशेश ध्यान रखें ना तो आप बासी भोजन करें और ना ही किसी को दें। दोस्तों पित्र पक्ष के दौरान अपने खुद के लिए वस्त्र नहीं खरीदने चाहिए। इन सोलह दिनों में आप वस्त्रों का दान कर सकते हैं पर अपने लिए कभी वस्त्र ना खरीदे इस दिन नए वस्त्र खरीदना अशुभ माना जाता है। पित्र पक्ष के दौरान पती पत्नी को दूरी बना कर रहना चाहिए क्योंकि इस दौरान हमारे पित्र देव हमारे घर के अंदर ही हमारे आसपास मौजूद रहते हैं और अगर आप ऐसा करेंगे तो हमारे पित्र नाराज होकर चले जाएंगे पित्र पक्ष के दौरान घर म का भोजन बनाते समय भोजन में चावल दाल या रोटी ना बनाये. पितरों के लिए सदैय पक्का भोजन जैसे कि पूरी कचौड़ी, पराठे इत्यादी आदी बनाये جاتے हैं, हलवा पूरी बनाये जाते हैं, खीर आदी बनाई जाती है. पित्रों को खीर बहुत पसंद आती है खीर खाकर हमारे पित्र हमें धेरों आशीरवाद देते हैं पित्र पक्ष के दौरान आप स्वैन दाल, चावल, रोटी आदी खा सकते हैं पर पित्रों को ये चीजें ना दें लेकिन याद रहे पित्रों को जो भोजन बनाएं ब्राहमणों को जो भोजन कराएं वो पक्का ही बनाएं जैसे कि खीर, पूरी, मूंग डाल की कचोड़ी, दही जले भी इन चीजों को आप बना सकते हैं लेकिन याद रहे पित्रपक्ष के दौरान घर में मसूर की दाल नहीं खानी चाहिए। शास्त्रों में इसे वर्जित बताया गया है। श्राध्ध पक्ष के दौरान पित्रों के भोजन में नीमबू नहीं डाला जाता। आप स्वयम नीमबू का सेवन कर सकते हैं लेकिन पित्रों के भोजन में ब्राह्मण भोजन में नीमबू ना डालें। पित्रपक्ष के दौरान कई तांत्रिक क्रियाएं भी की जाती हैं। इसलिए इस दौरान दूध, दही या फिर सफेद खाद पदार्थ जैसे कि सफेद रंग की मिठाईयां बर्फी इत्यादी का सेवन नहीं करना चाहिए। लेकिन हाँ, ये चीजें आप अपने घर में ही बना कर खा सकते हैं। दोस्तों पित्र पक्ष के दौरान गाए के दूध का सेवन करने से बचना चाहिए। खास तोर पर वो गाए जिसने हाल ही में बच्चे को जन्म दिया हो। ऐसी गाए के दूध का सेवन भूल कर भी ना करें। पित्र पक्ष के दौरान खीर अवश्य ही बनाई जाती है और खीर का पित्रों को ब्रह्मनों को भोग लगाया जाता है। इसलिए आप पित्र पक्ष के दौरान दूद से ही खीर बनाकर उसका भोग लगाकर प्रसाद के रूप में उसे ग्रहन कर सकते हैं। लेकिन खाली पित्र पक्ष के दौरान कड़ी बनाना और खाना भी वर्जित होता है। इस बात का विशेश ध्यान रखें। पित्र पक्ष के दौरान कुलते की दाल का भी सेवन ना करें। इस बात का विशेश ध्यान रखें। पित्र पक्ष के दौरान गलती से भी अपने पढ़ोसियों का भोजन भी कभी नहीं खाना चाहिए। पित्र पक्ष के दौरान उधार लिया गया पैसा अशुभ माना जाता है। इससे उल्टा कर्ज का बोज और बढ़ जाता है। दोस्तों पित्र पक्ष में कोई भी ऐसा कार्य ना करे जिससे हमारे पित्र नाराज हो जाए। आप थोड़े से ही प्रयास से पित्रों को प्रसंद कर सकते हैं। दोस्तों गरुढ पुरान के अनुसार ऐसे कौन से व्यंजन है जो आपको पित्रों के लिए बनाने चाहिए। सबसे पहला है दूध और चीनी से बनी खीर। जी हाँ। पित्रों के लिए अगर आप बहुत सारे व्यंजन ना बना पाए या आपकी परिस्थिती इस अनुक पूल ना हो तो पित्रों की त्रिप्ति के लिए आपको दूध और चीनी से बनी खीर अवश्य बनानी चाहिए। जिसमें सूखे मेवे डाल कर पित्रों को परोसें। इस व्यंजन से उन्हें सबसे ज्यादा आनंद मिलता है और वे प्रसन्न होकर आपके द्वार से लौट तो कद्दू की सबजी अवश्य बनाएं और पित्रों का आहवान करते हुए उन्हें अरपन करें। तीसरा है शुद्ध घी की रोटी। जी हां शुद्ध घी से बनी रोटी अवश्य बनाएं और अपने पित्रों को याद करते हुए एक रोटी कौय को और दो छोटी इन दोनों दालों के विशय में गरुढ़ पुरान में बताया गया है, जिसमें दो दालों से बनने वाले व्यंजन, चाहे वो मीठे हुए या नमकीन अवश्य पितरों के लिए बनाने चाहिए, अगर आप उनकी श्राध्ध तिथी पर ये दालें बनाते हैं, तो अधिक आईए, अब जानते हैं कैसा भोजन नहीं बनाना चाहिए, कई लोग मानते हैं कि उनके पितरों को मानसाहर भोजन पसंद था, तो उन्हें पितर श्राध्ध पर मानसाहारी बनाकर खिलाना चाहिए, किन्तु पितर लोग में प्रवेश के पश्चात, पितरों का भोजन सात इसलिए उनके श्राध्ध या भोजन में तामसिक व्यंजन का प्रयोग कदापी नहीं करना चाहिए। जिससे पित्र उन्हें आसानी से ग्रहन कर पाए। यह एक सबसे महत्वपून बात हम आपको बताना चाहेंगे। आप अपने पित्रों को भोजन खिला कर संतुष्ट कर सकते हैं। अगर यह जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लायक करें। कमेंट में जैश्री, कृष्न जैपित्रदेव अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सबस्क्राइब करें।